हेलो दोस्तों फिर से सौगत है आपका मेरे चैनल हैस्टेक यूपीपीस पे चौहान में तो दोस्तों मेरा नाम है कीरत चौहान और हम क्या कर रहे हैं घटना चक्र 2021 की सिरीज तो दोस्तों जिसमें हम करें आधुनिक भारत का इतिहास आप करेंगे हम चैप नमबर 34 जो की है गोल में सम्मेलन तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें शेयर करें चले अब टाइम बेश्च कि बगार हम जो है स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को जो की है बहुत चोटा था ही चैप्टर है कि यह भी पार्ट में कम्प्लीट हो जाएगा अपके तारे चैप्टर जो है चोटे है जैसे कि आप देख चुके होंगे एक दो चैप्टर आप कर चुके तो इसमें लिखा है 10 जून ठीक है तो पहले सुरू में देख लेते हैं तीन गोल में सम्मेलन में पार्ट ले लेते हैं थर्ड में फिर से कॉंग्रेस पार्ट नहीं लेती है तो यह हो गई कहानी शॉर्ट में अब आए थोड़ा तो इसमें लिखा है कि गोल में सम्मेलन 10 जून तथा 24 जून 1930 को साइमन कमिशन की रोपोर्ट क्या होती है प्रकाशित होती ह हमने कहाता है साइमन कमिशन आता है और लोग इसका विरोध करते हैं तो देखें 10 जून 24 जून 1930 को क्या होता है साइमन कमिशन की रोपोर्ट प्रकाशित होती है फिल लिखा है राजनीतिक संगठनों ने कमिशन की सिफारिशों को अस्विकार कर दिया कॉंग्रेस के संग्रेस वक्त गांधी जी जेल में थे तो कि इस संग्रेस में क्या है एट्टी नाइन भारती प्रतिनिधियों ने भाग लिया कॉंग्रेस नहीं कॉंग्रेस के इलावा भी बहुत लोगों को जो राजा रजवाडे थे या फिर मुसलिम लीग से थे तो बहुत सारे लोग तेज बहादूर सप्रू फिर लिखा है सीनिवास सास्त्री मुहमद अली मुहमद सफी फिर आगाखा फजुल हक मुहमद अली जिन्ना होमी मोदी और इतने लिखाए मार जैकर मुंझे भीम राव अंबेडिकर सुंदर सिंग मजी ठिया ठीक है तो एक नाम बहुत ज्यादा है कि इस सम्मेलन का उदगार्टन सम्म्राट ने किया था और इसके अधक्षता महात्मा गांधी ने कॉंग्रेस के एक मात्र प्रतिनिदी के रूप में हिस्सा लिया था इसके इलावा सरोजी नाइटू मदन मोहन मालविय ने भी सम्मेलन में हिस्सा लिया तो एक दो नाम आपको याद रखने हैं इस जहाज का जो है जल पोट यह जिसमें बेट कि महात्मा गांधी लंडन पहुंचते हैं वह है ऐस एस राजपुता ने कॉषं पूछा गया है तो यह लंडन के कहां पौँचते हैं किंग्सवेल किंग्सले हॉल में ठहरे हुए थे तो यह गास इसमें नाम क्या क्या important है SS राशबुताना जहाद से जाते हैं लंडन में जाते हैं Kings Sorry Kingsley Hall यहां पर ठेहरते हैं ठीक है फिर गतिरोध की कारण क्या होता है सम्मेलन 1 दिसंबर को समाप्त घोषित कर दिया जाता है और गांदी जी को लंडन से खाली हात वापस आना पड़ता है मतलब जो है गांदी जो है सम्मेलन को छोड़के वापस आ जाते हैं उनको कुछ समझ में नहीं आती बात ठीक है तो स्वदेश पहुंचने बाद गांदी ने क्या क वो कहते हैं कि यह सच है कि मैं खाली हात लोटा हूँ किंतु मुझे संतोश है कि जो धोज मुझे सौपा गया उसे नीचे नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ समझाता नहीं किया दुति गोल में सम्मेलन सामप्रदाइक समस्या पर विवाद के कारण पूरी तरह करने दलितों के लिए क्या प्रथक निर्वाचन मंडल की मांग की ठीक है जैसे मुस्लिम लीक ने की थी ना मुसल्मानों के लिए प्रथक निर्वाचन मंडल की मांग वैसे ही बीमरा अमेडिकर भी यहां क्या करते हैं कि दलितों के लिए प्रथक निर्वाचन मंडल की मां तो बिल्कुल हिंदू जो हिंदू है या बाकी लोगों से कटके अलग हो जाएगा ठीक है वो चाते थे बहुत सब एक साथ रहें यहां तो लोग समुदाय समुदाय अलग अपने संप्रदाय को अलग करने में तोले हुए थे जैसे मुस्लिम लीग ने अपने आपको अलग कर देंगे तो यहां पर गांधी जी को लगा नहीं यह गलत है वह इसको अस्विकार करते हैं इस बात को और भाग के इंडिया तो यह लिका है डॉक्टर बीम राव अम्मेडिकर यानि की बी आर अम्मेडिकर तीसरे गोल में सम्मेलन में भाग लेने वाले भारती कि प्रतिनीत action यह लंड़न में तीसरा गोल में सम्मेडलन कभ होता हैLaugh अपका 32 जाग्याइश म्या प्रत्रक निर्वाचन दलितों के लिए इस वएसे गांदी जी वापस आ जाते है लिखा है निमलिकित मेसे किस भारतीय नेता ने लेंडन में प्रथम गोल्वेस कॉंफरेंस में भाग लिया था तो उसमें लिखा है मौलाना मौहमद अली इनका नाम ही है बाकी तो गांदी जी ने नहीं लिया था वो तो उसक्त जेल में थे इन्होंने भी नहीं लिया था ठीक है तो इसमें गैस यह वही सारी चीज़े दोस्तों एक बार आप पढ़ लिए अभी हमने नोट में पढ़िए चेसरी अब और एक कॉंगरेस प्रती निदी मंदल णे कॉंसे प्रति नाम नाम यह रहा थीक है संपन प्रथम गोल में सम्मेलन 1930 में भारती राश्य कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था और इसमेलन का उठगाटन कौन करता है ब्रिटिस समराट करते हैं और इसके अधिक्षता कौन करता है जो वहां के प्रधानमंती है रैमजे मेक डॉनल्ड वो करते हैं चले आगे बढ सम्मेलन कब हुआ था नालै निम्लिफित किन व्यक्तियों ने ने रिखियं गMr. canned Sm parallel था है महात्म गांदी तो कॉंचे एं पर नत्म गंदी ने इलिए था भाग और मदन Smrit थां विए घ्रिक है YouTube समिलन Me महत्मा गांदी ने कॉंग्रेस के एक मात प्रतिनिदी के रूप में हिस्सा लिया था इसके इलावा सरोजी नाइडू मदन मुहन मालवियो ने भी सममेलन में इस्सा लिया था एनी बेसिंट भी सम्मिलन में पहुंचती है और महत्मा गांदी जो हैं यानि कि गांदी जी के साथ उनके जो सचव हैं कौन थे महादेव देशाई ठीक है प्यारे लाग और मीरा बेन देवदास गांदी भी लंडन गए थे तो और क्या नाम याद रखने हैं तो एक तो हो ग चौट के जाने का सवाल उठता ही नहीं दोस्तों महत्मा गांदी ने किया था रहे हैं अगे पर दोस्तों लेंडन अजवित निमलिखित गोल में समिलन, में ने से महात्मा गांदी, कस हमे वाले में समय खुल के सब्सक्राइब कोसें, भरती हमें दो नौन خसें है कहता है अंतर नहीं था पिल्कुल ठीक है गाइस ए गलत है मतलब ए गलत आर सही तो इस क्या होगा कॉंग्रेस जो है दुत्य गोल में समयलन में भाग ले लेगी वहिशकार नहीं करेगी कौन बिटिस सामान का बहिशकार नहीं करेगी गांधी जी पुलिस द्वारा की गई जातियों के बारे में जाच की जो है मांग नहीं करेंगे तो इसमें दो तिन पॉइंट्स नए हो लिए जाओ करें जुद्द नहीं करिगें जाद दोस्तों फिल्खके नहीं करें थे तो यह थोड़े जादा क्उश्चन सहो गई तो यह महातमा गंदी जब वह भाग लेने लंडन गह थे तो कहां ठहरे थे तो किंग्सले हॉल में ठहरे थे और किस्ट से गई थे राज़ से गए थे लंडन गए थे कहां ठह रहे थे Kingsley Hall में ठह रहे थे फिर लिकाई दुत्य गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेश के प्रतिनिधी के रूप में भाग लेने के लिए महत्मा गांदी बंबी से लंडन किस पानी के जहाद से गए तो किस से गए थे SS राष्ष पूताना से ऑरके डिकाई किस गोल में सम्मिलन में भारती राष्ट्री कांग्रेश के प्रतिनिधी ने प्रत्म भाज लिया था वर यह होता है साथ सितंबर से एक सु Soup शीट शालता है तो इसमें कॉंग्रेश की तरफ से कौन एक मात्रप्रतिनिध्र कौन होता है गांदी जी कारण 1 समयलन 1 दिशमबर हो गांदी जी वायब में वायद data in लंडन से आते हैं फिर उसके बाद हमाई पास है दुतिय गोल में सम्मेलन किस प्रश्ण पर जो है असफल होता है साम प्रदाइक प्रतिनिदित्यु की वज़े से असफल रहता है ठीक है इसमें क्या होता है कि जो डॉक्टर भीमरा अमेडिकर है वो दलितों के लिए प्रतक निर्वाचन मंडल की मांग करते हैं जिसे गांदी जी अस्विकार कर देते हैं ठीक है तो इस वज़े से क्या होता है एक दिसंबर 1931 को जो यह सम्मेलन है वो हो जाता है समाप्त गोशित कर दिया रहता है उस भारती का नाम था जिसने तीसरे गोल में सम्मेलन में भाग लि हुई बैठक का जो प्राया प्रतम दुत्य तित्य गोल में सम्मेलन के रूप में उले किया गया है उसी रूप में उले गलत होगा क्योंकि तो गैस क्योंकि पढ़ लेते हैं देखे इसकी व्याक्या एक बार देखते हैं तो इसमें लिखा प्रतम दुत्य तित्य गोल में स तो गोल में भारत में राजनीतिक सुधार और साइमन कमिशन की रिपोर्ट पर वार्ता के लिए बुलाए गया था तो डी में क्या लिखाए यह तीन अलग अलग सम्मेलन नहीं थे अपी तो यह एक ही सम्मेलन के अवस्था थी और इसके जो है तीन सत्रों में सम्मेलनों में से किसका प्रतिनेति तो भारती राष्ट्र कॉंग्रेस ने किया था तो गईस दोतेगा फिर आगे यह आप पढ़ प्रथम गोल में सम्मेलन कब होता है आपका 1912 नविंबर 1930 से लिखर 12 जनवरी 1931 तक लंडन में आयजूत होता है जिसमें भारती उदारवादी दल, मुस्लिम लीग, हिंदू महासाबा, दलित वर्ग, व्यापारी वर्ग, रजवाडो के प्रतिनिदियों ने भाग लिया था किन्तो कॉंग्रेश जो है इसमें सामल नहीं थी, दूसरे वाला कब होता है, 7 सेतंबर 1931 से, 1 दिसंबर 1931 तक होता है और कॉंग्रेश की तरफ से कौन पहुँचते हैं, सेवासिफ गांधी जी पहुँचते हैं तीसरा कब होता है 17 November 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक चलता है और Congress इसका क्या करती है बहिशकार कर देती है फिर लिखा है निम्न में से कौन सा गोल में सम्मेलन 1932 में हुआ था तो गैस तीसरा हुआ था फिर लिखा है भारतिय लिखा है यहां पर प्रथम गोल में सम्मेले में डॉक्टर भीमरा अंबेडिकर ने दलित वर्ग के लिए अलक निर्वाचन मंडल की मांग की थी तो गैस यह करी थी सेकंड वाले में ठीक है फिर लिखा है पूना पैक्ट में इस्थानी निकायों और सिविल सेवाओं में दल प्रथम गोल में डॉक्टर अंबेडिकर ने दलित वर्गों के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी थी और कॉंग्रेस ने प्रथम तित्य गोल में सम्मेले में भाग नहीं लिया था सब जानते हैं पूना पैक्ट में क्या होता है प्रावधानित था कि इस्थानी निकायों के चुनाव और लोग सेवाओं में नियुक्ति के लिए दलित वर्गों के सद्दस्यों के लिए कोई निर्बंधन आरोपित नहीं किये जाएंगे इसमें जो है दलित वर्गों के उ नाम है कीरा चोहन तो दोस्तो यहां पर और बीडियो को शेयर करें इसमें मेरे चैनल का नम है मेरा नाम है कीरा चोहान तो दोस्तों यहां पर आप जो है आप इस वीडियो को करते हैं स्टॉप खतम करते हैं और जो है अब नए चैप्टर के सांग नई वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद